Scabies इन्फेक्शन फैलने का ये है कि ये बेडशीट से, कपड़ों से होता है। अगर हम कपड़े शेयर कर रहे हैं तो उससे होता है। ये सारे इंस्ट्रक्शन इसलिए दे रही हूँ क्योंकि एक भी इंस्ट्रक्शन इसमें मिस नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये scabies एक रेकरेंट प्रॉब्लम बन जाएगी। Hi everyone, Dadu medical centre में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे scabies के बारे में। Scabies क्या होता है, कैसे ये इन्फेक्शन फैलता है, इसके साइंस और सिम्टम्स क्या हैं, क्या Causes हैं, कैसे हम scabies को डायग्नोज करेंगे, कैसे हम इसको ट्रीट कर सकते हैं और इसको प्रिवेंट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, ये हम आज की वीडियो में बात करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको थैंक्स कहना चाहती हूँ हमारी ग्लूटाथियोन के वीडियो के लिए जो हमने पिछले हफ्ते रिलीज़ की थी, जिसमें आपके बहुत सारे लाइक्स और कमेंट्स आए थे, तो उसके लिए थैंक्स। और अब चलिए वापस आते हैं scabies पर। तो scabies क्या होता है? Scabies एक इन्फेक्शन है जो एक पैरासाइट से होता है जिसका नाम है सार्कोप्टीज स्केबियाई। तो ये जो पैरासाइट है ये खुजली करता है पूरी बॉडी में, itchy rash हो जाएगा और ख़ास तौर पे ये रैश बहुत ज़्यादा कॉमन साइट्स हैं wrist पे, फिंगर्स और टोज़ के बीच में, ब्रेस्ट में, बटक्स में, आर्मपिट्स में, इन जगहों पे ख़ास तौर पे ये रैश होता है। एक और ख़ास बात जो scabies की होती है वो ये कि ये रात में इचिंग ज़्यादा होती है, क्योंकि ये एक माइट से होता है, एक पैरासाइट से होता है, तो ये माइट रात को बाहर निकल के आता है स्किन से और इसमें इचिंग रात को ज़्यादा होती है। अब ये कैसे फैलता है? ये एक से दूसरे को फैलेगा, पर्सन टू पर्सन कांटेक्ट से फैलता है। ये एक एंडेमिक डिजीज़ है, हज़ारों सालों से ये ह्यूमन बींग्स में है और इस तरीके से ये एक से दूसरे को हो रहा है। और ज़्यादा ये कह सकते हैं कि ये उन लोगों में होता है जो उतने ज़्यादा हाइजीन कॉन्शियस नहीं हैं, लेकिन फिर भी एक दूसरा बहुत कॉमन तरीका scabies इन्फेक्शन फैलने का ये है कि ये बेडशीट से, कपड़ों से होता है। अगर हम कपड़े शेयर कर रहे हैं तो उससे होता है। तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन है उन जगहों पर जहाँ बहुत सारे लोगों का आना जाना है, जहाँ क्लोज कांटेक्ट में लोग रहते हैं, जैसे कि हॉस्टल्स में, हॉस्पिटल्स में जहाँ बहुत सारा फ्रिक्वेंटली लोग आ जा रहे हैं, या फिर होटल्स में, या फिर प्रिजनर्स में, या school में जहाँ बच्चे बहुत सारे एक साथ एक क्लासरूम में पढ़ रहे हैं, तो ऐसी जगहों पे scabies एक से दूसरे को आसानी से फैल सकता है। अब ये तो हमने देखा कि scabies कैसे फैलेगा, लेकिन ये जो खुजली मैंने आपको बताई जो रात में ज़्यादा हो रही है, ये खुजली बच्चों में कैसे अलग है वो हम देखते हैं। तो बच्चों का scabies थोड़ा सा डिफरेंट होता है। बच्चों में scabies चेहरे पर भी हो सकता है जो एडल्ट्स में चेहरे पर बिल्कुल नहीं होता। इसके अलावा बच्चों में बहुत कॉमन है scabies की हथेली और पंजों में scabies हो सकता है जो एडल्ट्स में नहीं देखा जाता, और छोटे-छोटे पानी वाले दाने हथेली और पंजे में बन सकते हैं अगर बच्चों में scabies है तो। तो इस तरह से तो बच्चों का scabies एडल्ट scabies से अलग होगा।
अब हम देखते हैं कि scabies कितने तरह का होता है। एक तो यही नॉर्मल scabies है जिसमें मैंने बताया कि इचिंग होगी, रात में ज़्यादा होगी, पूरी बॉडी में हो सकती है और कुछ पर्टिकुलर सीजन्स में ज़्यादा होगी और एक से दूसरे को लगेगी। उसके अलावा दूसरा एक और कॉमन टाइप है scabies का जो है नोडुलर scabies. तो नोडुलर scabies में क्या होता है, इसी तरह का इची रैश होगा और साथ में नोड्यूल्स बनेंगे और ख़ास तौर पे प्राइवेट पार्ट्स में ये नोड्यूल्स बनेंगे। और तीसरा एक और कॉमन टाइप है scabies का, वो है क्रस्टेड या नॉर्वेजियन scabies. तो क्रस्टेड या नॉर्वेजियन scabies थोड़ा अनकॉमन इसलिए है क्योंकि ये उन लोगों में ज़्यादा होता है जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, जिसका मतलब है कि जो कीमोथेरेपी पे हैं, किसी वजह से किसी ऐसी दवाई पे हैं जिसकी वजह से उनकी इम्यूनिटी सप्रेस्ड है, एच आई वी पॉजिटिव पेशेंट्स में, तो ये इन लोगों में ज़्यादा देखा जाता है, तो उस वजह से ये थोड़ा सा अनकॉमन है। बट नोडुलर scabies और जो नॉर्मल scabies है वो काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। तो अब इसको हम कैसे मैनेज करेंगे, कैसे ट्रीट करेंगे, वो मैं अब आपको बताती हूँ। Scabies का ट्रीटमेंट डिस्कस करने से पहले मैं चाहती हूँ कि अगर आपने ऐसे कुछ भी इचिंग कभी भी एक्सपीरियंस करी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। I will be happy to help you. और अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे कोई स्किन से रिलेटेड, कोई डर्मेटोलॉजी से रिलेटेड क्लिनिकल टॉपिक्स पर वीडियो बनाऊं, मैंने बहुत सारे डी आई वाइज और प्रोडक्ट रिव्यूज़ पे वीडियो बनाई है, एस्थेटिक ट्रीटमेंट्स पे वीडियो बनाई है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसे क्लिनिकल टॉपिक्स भी कवर करूं जो अभी तक अनकवर्ड हैं मेरे हैंडल पर, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए, मैं उन पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। तो चलिए वापस आते हैं scabies के ट्रीटमेंट पर। तो scabies के ट्रीटमेंट के लिए क्रीम्स और लोशंस अवेलेबल हैं, ओरल मेडिकेशंस अवेलेबल हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्रीम जो सबसे ज़्यादा कॉमन है वो ऐसे लगाई जाती है कि आप एक बार वो क्रीम लगाएंगे रात को और पूरी रात ये मेडिसिन आप लगा के रखेंगे अपनी बॉडी पे, पूरी रात लगी रहेगी और अगले दिन सुबह आप उसे वॉश करेंगे, अगले दिन सुबह आपको नहाना है। ये नेक डाउन लगाई जाती है और इसको पूरी बॉडी को आपने कवर करना है और आपके वेट और हाइट के हिसाब से आप पूरी ट्यूब उस एक बारी में ख़त्म कर सकते हैं और फिर पूरी रात लगी रहेगी, अगले दिन सुबह नहाएंगे। फिर एक हफ्ते के बाद ये रिपीट एप्लीकेशन होगी, यानी कि एक हफ्ते के बाद फिर से आपने ये क्रीम पूरी बॉडी पे लगानी है और पूरी रात लगी रहेगी, अगले दिन सुबह इसको वॉश कर देंगे। तो एक हफ्ते के बाद लगाना इसलिए ज़रूरी है, ये सारे इंस्ट्रक्शन इसलिए दे रही हूँ क्योंकि एक भी इंस्ट्रक्शन इसमें मिस नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये scabies एक रेकरेंट प्रॉब्लम बन जाएगी। तो एक हफ्ते के बाद ये लगाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जो scabies का माइट ये क्रीम लगाने से ख़त्म होगा वो माइट काफ़ी बार एग्स ले करते हैं और वो एग्स हैच करके वापस से एक हफ्ते में एक माइट बन जाएगा। तो हमने वो साइकिल को ब्रेक करना है और इस वजह से ये ज़रूरी है कि वो जो एग्स हैच करके वो प्रॉपर एक बड़ा माइट बन जाएगा और एक हफ्ते बाद फिर से scabies वापस आ जाएगा बॉडी पे।
तो उसे ख़त्म करने के लिए एक हफ्ते के बाद रिपीट एप्लीकेशन इस मेडिसिन की बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा अगर बहुत ज़्यादा इचिंग होगी तो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपको खाने के लिए भी कुछ मेडिसिन्स देंगे जो कि आपको, अ, डे वन पे और डे टेन पे रिपीट करनी है। और इसके अलावा अगर इचिंग बहुत ज़्यादा है तो एंटी एलर्जिक्स दी जाएंगी खुजली को कंट्रोल करने के लिए। अगर खुजला के बहुत ज़्यादा ज़ख्म आपने बना लिए हैं तो अगर उनमें इन्फेक्शन है तो आपके डर्मेटोलॉजिस्ट आपको एंटीबायोटिक्स देंगे और साथ ही पहले कुछ दिनों के लिए आपको स्टेरॉइड क्रीम्स भी दी जा सकती हैं ताकि इचिंग आसानी से कंट्रोल में लाई जा सके। अब ये बहुत ज़रूरी है कि अगर scabies जैसे सिम्टम्स आपको देखने में लग रहे हैं या किसी भी और तरह की इचिंग है तो आप तुरंत अपने डर्मेटोलॉजिस्ट को कांटेक्ट करें, क्योंकि सही डायग्नोसिस होना और सही ट्रीटमेंट होना, सही टाइम पे ट्रीटमेंट होना और सही तरीके से ट्रीटमेंट होना बहुत ज़रूरी है। तो क्योंकि क्रीम्स के साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं, बच्चों में क्रीम अलग होगी और सही एप्लीकेशन बहुत ज़रूरी है, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि अगर आप किसी भी तरह का itchy rash एक्सपीरियंस कर रहे हैं तो तुरंत एक क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस डर्मेटोलॉजिस्ट को कॉन्टैक्ट करें। अब ये तो हुआ ट्रीटमेंट scabies का। इसके अलावा अब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसका प्रिवेंशन, और ये बार-बार ना हो वो हमें देखना है। तो अब हम क्या करेंगे कि जो एक बार ये क्रीम तो हमने लगा ली, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि इसके माइट्स कपड़ों में भी होते हैं, तो ये जुओं की तरह हैं, तो इसको ख़त्म करना है ताकि बार-बार scabies ना हो। तो इसके लिए क्या करना है वो बहुत ज़रूरी है और एक-एक इंस्ट्रक्शन बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बार-बार scabies होता रहेगा। अगर आपके डर्मेटोलॉजिस्ट सस्पेक्ट कर रहे हैं कि आपके बाकी family मेम्बर्स में भी अभी तक scabies फैल चुका होगा, तो वो आपसे कहेंगे कि बाकी सारे family मेम्बर्स को भी यही क्रीम लगानी है, चाहे उनको सिम्टम्स हैं या नहीं हैं। तो प्लीज़ इससे कंप्लाई करिए। और ऐसा नहीं है कि आपको लग रहा है कि उन्हें इचिंग नहीं है तो नहीं लगानी है क्रीम। क्रीम लगानी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो एक से दूसरे को family में बार-बार scabies होती रहेगी। इसके अलावा सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि कपड़ों को अच्छे से उबालना है गर्म पानी में। सारे कपड़ों को, बेड शीट्स को और अंडरगारमेंट्स को, हर कपड़े को अच्छे से गर्म पानी में उबालना है। तो आपने बॉइलिंग वाटर में सारे कपड़े डालने हैं और, अ, जब वो पानी ठंडा हो जाए तब तक वो कपड़े उस पानी में पड़े रहेंगे और उसके बाद नॉर्मल तरीके से जैसे आप कपड़े वॉश करते हैं आप कपड़े वॉश करेंगे। बार-बार यही बात कहूँगी कि कपड़ों को उबालना ज़रूरी है। Scabies का जो पैरासाइट है, जो माइट है, वो, अ, गर्म पानी में, उबलते पानी में ही ख़त्म होता है। इसलिए बार-बार कह रही हूँ क्योंकि काफ़ी बार लोग क्लिनिक में आके बोलते हैं कि हमने डेटॉल से कपड़े साफ़ कर लिए। डेटॉल से कपड़े साफ़ करने से, डिसइनफेक्टेंट से साफ़ करने से कुछ हासिल नहीं होगा, ये माइट डेटॉल से नहीं ख़त्म होगा। इसके लिए आपको गर्म पानी में कपड़े उबालने ही पड़ेंगे। जिन कपड़ों को आप उबाल नहीं सकते उन पे आपने प्रेस चलानी है, धूप दिखानी है। गद्दों को, कंबल को, रजाइयों को, हर चीज़ को धूप दिखानी ज़रूरी है, नहीं तो ये इन्फेक्शन बार-बार वापस आता रहेगा।
अब इसके अलावा अगर बहुत ज़्यादा scabies है तो आपके डॉक्टर आपको ये भी सजेस्ट करेंगे कि कारपेट्स को और बाकी सारे सोफ़े, इन सब चीज़ों को भी आप वैक्यूम क्लीन करें। आई होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। स्किन और हेयर के ऐसे और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप मुझे यूट्यूब और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब और इंस्टाग्राम हैंडल है Dadu Medical Centre और D M C trichology. Thanks for watching.